सबसे पहले हम देखेंगे कि इनके घुटनों में किस ग्रेड का मसला है, उसके अकॉर्डिंग सारी एक्सरसाइजें हम समझाएंगे। सबसे पहले आपने करना ये है, अपनी दोनों टांगें ऊपर उठाएंगे, शाबाश, दोनों टांगें ऊपर उठाएं, ठीक है। अब आप अपनी राइट वाली को एंकल पंप करेंगे और इसको आप होल्ड करेंगे टेन सेकंड के लिए, ठीक है। शाबाश, इसको होल्ड रखना है आपने, बिल्कुल होल्ड करें आप, एंकल को पंप करके रखना है, शाबाश, ठीक है। टेन सेकंड तक आपने इसको होल्ड करना है, उसके बाद आपने इसे छोड़ देना है।
ये किस चीज़ के लिए ज़्यादा है?
ये हमारी क्वाड्रिसेप स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज के लिए और हैम्स के लिए, ठीक है।
ठीक है।
उसके बाद आपने जी डेफिनेटली इसमें आम रूटीन में ख़वातीन दस मिनट खड़ी होती हैं या बीस मिनट किचन में, तो उनके भी घुटनों में दर्द स्टार्ट हो जाता है।
ये आम घर में हर कोई कर सकता है जब उनको किसी को अगर घर में
ये उनके लिए बहुत मुफीद है, ठीक है।
ठीक है।
ये हमारा एक स्टेप था। उसके बाद हम सेकेंडली आपने दोनों घुटने नीचे नहीं प्रेस करने हैं, आपने फुल दबा के रखने हैं, आपने नीचे प्रेस करें, शाबाश, फुल प्रेस करें, ठीक है। आपने प्रेस करके रखना है, ये भी आपने टेन सेकंड का होल्ड करना है, शाबाश, प्रेस करें, प्रेस करके रखें, हाँ, छोड़ दें, फिर प्रेस करें, छोड़ दें।
कुशन घुटने के नीचे ही रखने हैं। कि, कितने सेट्स करने हैं?
ये आपने ट्वेंटी ट्वेंटी रेपिटेशन करनी है,
ठीक है।
इसको निकाल दें। अब आप बिल्कुल सीधे लेटे रहें, ठीक है। अब आपने दोनों एंकल फुल ऊपर से प्रेशर डालना है, शाबाश। एंकल को पूरा आप रोके रखेंगे ऊपर, शाबाश, मैक्सिमम रोकेंगे। ये भी आपने टेन सेकंड का होल्ड करना है, इसके भी ट्वेंटी रेपिटेशन करने हैं आपने, ठीक है, छोड़ दें। उसके बाद उसके बाद आपने ये पूरा नी बेंड करना है, मैक्सिमम मैक्सिमम बेंड करना है और इसको सीधा कर लेना है। अगर किसी के घुटनों में पेन शदीद हो तो वो इसको आहिस्ता आहिस्ता घसीटते हुए भी कर सकता है, लेकिन इसकी मूवमेंट पूरी होनी बहुत ज़रूरी है।
अच्छा।
इसकी ये बिल्कुल साथ लग जाए, थाई के साथ इसकी जो टिबी है बिल्कुल साथ लग जाए, और ठीक है। और उसके बाद इस टांग को आपने बिल्कुल स्ट्रेच ऊपर करना है, बिल्कुल सीधी ऊपर लेके जाएंगे, शाबाश, मैक्सिमम मैक्सिमम मैक्सिमम। इसका तकरीबन इस वक्त जो ऐसा ला रहा है वो है सेवेंटी फाइव, जो कि ये नाइन्टी तक होना चाहिए, बिल्कुल नाइन्टी तक होना चाहिए।
अच्छा।
अब हम आपको इसके साथ ही छोड़ दें, इसके साथ फिर कमर की भी साथ ही बता दें इनको या उसके अलहदा से।
नहीं, अब आप कमर की भी बता दें साथ साथ। ये तो लेग्स के लिए हो गई, घुटने की आपने ख़ास तौर पे एक्सरसाइजेज बताई हैं जिससे जो सोजिश हो जाती है उसमें भी आराम आएगा, सूजन भी कम हो जाएगी।
देखें, सोजिश के हवाले से हम अगर आपको बताएं, उसके लिए मेडिसिन भी आती हैं, उसके लिए आप इसको आइसिंग भी कर सकते हैं, आप इसको हीटिंग पैड भी लगा सकते हैं। वो हम देखेंगे कि उसका किस ग्रेड का घुटनों में ऑस्टियोआर्थराइटिस किस ग्रेड का है।
हम्म।
ये तो बिल्कुल अभी यंग हैं, ठीक है, लेकिन यंग यूथ में भी बहुत ज़्यादा ये घुटनों के मसाइल आ रहे हैं, ठीक है।
हम्म।
मैं साथ ही साथ आपको आ, कमर की एक्सरसाइजें में बता देता हूँ, ठीक है।
जी।
आपने एक एक इकट्ठी करनी है, टांग पूरी पेट के साथ लेके जानी है, दोनों हाथों से खींचें, अपने दोनों हाथों के साथ आपने खींचना है, शाबाश।
मैक्सिमम खींच के रखना है, दूसरी टांग आपकी सीधी रहे, शाबाश। इसको सीधा रखना है, इसको पूरा आपने इकट्ठा करना है, इसको भी आपने फाइव से टेन सेकेंड होल्ड करना है, छोड़ दें, फिर करें, शाबाश। ठीक है, ये कमर के लिए।
ये कमर के लिए,
अब आप ऐसे ही दूसरी टांग को करेंगे, शाबाश, मैक्सिमम खींचना है आपने।
ये कमर के किस हिस्से के लिए ज़्यादा अच्छी है?
देखें ये लोअर बैक के लिए है, जिस रूटीन में लोगों को sciatica रहती है, कमर से दर्द निकल के पूरी टांग में आना, हमारी टांगों में भारापन रहना, कमर में अक्सर दर्द रहना, नीचे उठते बैठते हमें कमर में दर्द रहना, ये कमर के कमर के लिए एक्सरसाइजें हैं सारी।
हम्म हम्म
और ये दोनों इकट्ठी करेंगे अब आप, शाबाश, दोनों इकट्ठी खींच के रखेंगे पेट के साथ, फुल खींचेंगे, शाबाश।
हम्म ये किस वक्त ज़्यादा सही रहती है करना, ये वाली एक्सरसाइजेज जो आप बता रहे हैं?
रूटीन में हम जो पेशेंट को बताते हैं वो तो हम दो से तीन मरतबा, हम चार से पाँच मरतबा भी करी जा सकती है।
दिन में?
अगर किसी की डिस्क बल्ज है तो उसके लिए ये बहुत मुफीद एक्सरसाइज है। रूटीन में लोगों की डिस्क बल्ज हो जाती है, L five S one L four L three या L two L one disc bulge होने की सूरत में ये एक्सरसाइजें बहुत मुफीद हैं।
सर को ये वाली एक्सरसाइजेज भी तो होती हैं जो बिठा के करते हैं, ऐसे इधर कुशन दबा के इधर रखे, ऐसे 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 भी, तो ये वाली भी तो होती हैं, ऐसे ऐसे पैर को ऊपर रखे, ये वाला बिठाने वाली, वो वो उन ख़वातीन को अगर ऐसी कोई एक्सरसाइज बता दें जो ईजी हो।
देखें एक्सरसाइजें तो फिर
आपको पता है वैसे ही गड्ढे गोडों का दर्द बड़ा होता है, अगर उस एज में उनको हमने कोई ऐसे टास्क में डाल दिया जिसमें मज़ीद फिर हम उठाते वक्त भी खुद भी लुढ़क जाएं,
आप उठें, उसमें यह है कि हम एंकल वेट, उसमें आप बैठें, उसमें यह है कि हम एंकल वेट के हवाले से आपने बिल्कुल सीधा बैठ जाना है, ठीक है। आपने अपने एंकल वेट बने मिल जाते हैं, वो आपने एंकल वेट अपने पिंडली में बांध लेने हैं और आपने इस तरह, हाँ हाँ डेफिनेटली बात बांध सकते हैं।
या किसी कपड़े में स्टोन्स भी तो बांध सकते हैं, एक मलमल का कपड़ा ऐसा कोई लेके उसके अंदर स्टोन्स रख के ऐसे बांध सकते हैं यहाँ पे।
नहीं वो प्रॉपर देखें, असल में वो प्रॉपर वेट भी मिल जाते हैं, या आप इस तरह करें, पानी की खाली बोतल लें, हाफ लीटर की बोतल लें, आप पिंडली के साथ बांध लें, हल्का सा बांध लें, ज़्यादा उसको दबाना भी नहीं है कि ब्लड सर्कुलेशन रुक जाए, ठीक है।
हम्म उसको साथ बांध लें जी। हाँ, मेरी अम्मी ऐसे किया करती थी। हाँ।
उसके बाद आपने हर पाँच पाँच छः छः दिन के बाद या दस दस दिन के बाद वेट इंक्रीज करते जाना है आहिस्ता आहिस्ता।
हम्म ठीक ठीक।
पहले आप हाफ लीटर से स्टार्ट करें, उसके बाद एक लीटर पे आ जाएं, उसके बाद डेढ़ लीटर पे चले जाएं, आहिस्ता आहिस्ता उसको आपने वज़न बढ़ाते जाना है।
ठीक है। ठीक है, ग्रेजुअली ऊपर करते जाएं।
उसके बाद यह है कि आप अगर बोतलें इसके बाद आपने इस तरह इसको होल्ड करना है, छोड़ देना है। ये आप अक्सर जिम में भी देखा होगा आपने, एंकल को आपने इस तरह होल्ड करके रखना है, छोड़ देना है, ठीक है।
हम्म
इस तरह भी करें और उस तरह सिंगल सिंगल भी करें, फिर डबल करें।
ठीक है, जब कमर में बहुत ज़्यादा पेन हो, वही sciatica प्रॉब्लम चीज़ें, ये घुटनों तक भी जाता है पेन, पूरे थाइस से लेके जाता है, तो ये गलत पोस्चर की वजह से भी नौजवान नस्ल में जो है ना ये,
जो पेन रेडिएट डेफिनेटली जो जो मोबाइल फ़ोन आजकल हर बंदे के हाथ में मोबाइल है और वो इस तरह बैठा होता है हर बंदा, और नॉर्मली भी हमारी आदत बन चुकी है कि हम सीधे नहीं बैठते, हमें बिल्कुल सीधा बैठना चाहिए।
अभी तो इनके हाथ में कुछ भी नहीं था।
और ये आम पेशेंट के लिए नहीं, सबके लिए यही रूल है, सबके लिए, ठीक है।
ठीक है बेटा, वरना बीमार हो जाओगे, आगे काम नहीं कर सकोगे, वेट नहीं उठा सकोगे
बिल्कुल सीधे होकर बैठना चाहिए, गर्दन सीधी रखनी चाहिए, ठीक है। तकिया कम से कम लेना चाहिए, दूध का इस्तेमाल ज़्यादा करें।
इतने। हाँ,
अब आपने अब आपने आगे जोर लगाना है, ये तीसरा स्टेप था, लगाएं आगे जोर,
कैल्शियम इंटेक।
शाबाश, छोड़ दें, फिर लगाएं, छोड़ दें।
ये सर्वाइकल के लिए भी अच्छा होता है,
अब आप सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस, सर्वाइकल रेडिकुलोपैथी, जो pain radiating to arm, radiating to tingling, numbness, सबके लिए ये बहुत मुफीद है, ठीक है।
ये उसके लिए भी अच्छा है। वेरी नाइस कि हम बड़ों को ही जो प्रॉब्लम्स होती हैं नी की, किसी की, हमारी अम्मियाँ, दादियाँ, अब्बू, इन लोगों को कोई प्रॉब्लम हो जाए चलो बनता है, मगर नौजवान नस्ल जो है वो हर तरीके का पेन का शिकार हुई हुई है। कभी घुटनों का दर्द है, कलाइयों का दर्द है, जोड़ों का दर्द है, गर्दन का दर्द है, शोल्डर का दर्द है, कमर का दर्द है। ये छोटी छोटी उम्रों में दर्द का तो कोई नामो निशान नहीं होना चाहिए, इनको तो पता भी नहीं होना चाहिए दर्द क्या चीज़ है। It's just because of the bad posture. अपने पोस्चर को भी बिल्कुल अच्छा एक्यूरेट रखें और स्ट्रेट रखें, क्योंकि जो आप अपनी बॉडी को जिस तरीके से रखेंगे वो उसी शेप, उसी तरीके से जो ना वहाँ पर अपना स्ट्रक्चर खड़ा कर लेगी। It's just like a rubber band. Rubber band को खींचते जाएँ, खींचते जाएँ, खींचते जाएँ, वो लंबाई की तरफ जाती है। अगर हम किसी रबड़ को इस तरफ ऐसे इधर उल्टा पुल्टा खींचेंगे उधर जाना शुरू कर देगी। तो just take a shape whatever you want, उस शेप पे आप उसको एक अच्छा स्ट्रक्चर दे दीजिए। अच्छा, अब आपने कमर की एक एक्सरसाइज ज़रूर और बतानी है, आप चाहें तो ख़ुद भी करके दिखा सकते हैं, so that it's easy for us. वो जो बैक की लेट के जो बिल्कुल ऐसे हाथ उठा के आप इंक्लाइन करते हैं कोप जी, अगर वो वाली एक एक्सरसाइज दिखा दें, क्योंकि उससे कमर में बहुत जल्दी रिलीफ होता है।
कोबरा एक्सटेंशन,
बेटा आप भी देखिएगा, पहले वो करेंगे फिर आप करके दिखाएंगे, ठीक है?
ठीक है। सबसे पहले आपने जिस पे लेटना है, आप बिल्कुल सीधे हों, पिल्लू ले लें, हल्का सा ना भी लें, ना लें तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है।
ठीक है,
सबसे पहले मैंने आपको नी बेंडिंग वाली बताई थी, ठीक है।
ठीक है,
नी बेंडिंग की एक्सरसाइज आपने इसको होल्ड करना है फाइव से सेवन सेकंड, टेन सेकंड, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाते जाएं।
ठीक, ओके,
फिर ऐसे ही दूसरी टांग को मैंने बताया था कि इसको भी आपने इस तरह होल्ड करना है।
ठीक है,
फिर आपने दोनों इकट्ठे इस तरह दोनों घुटने इकट्ठे बेंड करने हैं, दोनों नी जॉइंट्स। उसके बाद आप, आपने आगे मुझे कहा था कि ये वाली एक्सरसाइजें हमारी नानी दादियाँ नहीं कर सकती।
ठीक है, थोड़ा हाँ, क्योंकि स्ट्रेट की अगर आप ऐसे ये तो इस हम्म
देखें इस तरह है कि ये जो एस हाँ जो एस एल आर है ये होता है स्ट्रेट लेग रेजिंग टेस्ट। सबसे पहले अगर आप किसी ऑर्थो के पास जाते हैं तो सबसे पहले इसी से ही आइडिया होता है आपकी कमर में और टांगों में खिंचाव किस कदर है, ठीक है।
हम्म
तो आप अगर मेरा ये एस एल आर एटी पे जा रहा है, ठीक है, ये आहिस्ता जो भी बूढ़ी खातून है वो घुटना थोड़ा सा बेंड कर लें, जी डेफिनेटली बेंड कर लें, कुछ दिन बेंड करके कर लें और आहिस्ता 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 अपना घुटना सीधे करते जाएं डे बाय डे।
हम्म अच्छा बेंड कर सकती हैं, ठीक है, ठीक है, हम्म ठीक है, हाँ, क्योंकि देखिए ना दर्द में बड़ा मुश्किल होता है किसी को आप बोलेंगे उनको सीधी, तो इसलिए ऐसी एक्सरसाइजेज जो ग्रेजुअली ठीक हो जाए, that is easy to do.
उसके बाद जी ठीक है, उसके बाद आपने इस तरह पिल्लू रख लेना नी जॉइंट्स के इस, इसके सेंटर में, या पिल्लू मुझे दे दें, इसने इसमें अपने पिल्लू रखना है और आपने अंदर की तरफ जोर लगाना है
मैं आपको देती हूँ, ये लें। I like the word you say पिल्लू, वेरी क्यूट है, आई लाइक इट पिल्लू।
पिल्लू, ठीक। आपने इसको इस तरह प्रेस करके रखना है, ठीक है।
हाँ
आपने प्रेस करके इसको होल्ड करना है फाइव से टेन सेकंड तक।
उसके बाद आपने इसे छोड़ देना है, फिर आपने प्रेस करना है और इसको आपने छोड़ देना है, ठीक है।
ठीक है। हम्म।
उसके बाद आपने अपने घुटनों के इस तरह राउंड, आपने कोई रबड़ या कोई रस्सी या कोई दुपट्टा ले लें, उसके राउंड आप इसको बांध लें और आपने बाहर को जोर लगाना है, ठीक है।
अच्छा।
बाहर को आपने जोर लगाना है वैसे ही जिस तरह आपने अंदर जोर लगाया, ठीक है।
ठीक है।
उसके बाद आपने बिल्कुल सीधा इस तरह बाजू लंबे रख के अपनी कमर को उठाना है, ये इसको बोलते हैं ब्रिजिंग एक्सरसाइज, ठीक है।
हम्म। ठीक है। ब्रिजिंग एक्सरसाइज।
इसको आपने होल्ड करना है और इसमें भी बहुत से बहुत से ऐसे लोग हैं जिनसे ये नहीं हो जा एक्सरसाइज की जाती, ठीक है।
हम्म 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 हम्म।
वो भी है कि वो
उनको वेट की कुछ लोगों को इशू होता है तो उनसे तो नहीं होता।
वो इस तरह वजन डाल लें, दोनों बाजू में वजन भी डाला जा सकता है।
ऐसे करें, ठीक है ठीक है
अगर वो आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो जाए तो फिर वो बगैर इस तरह हाथ लंबे करके भी कर सकते हैं, ठीक है।
ठीक है।
उसके बाद आपने मुझे कहा कि वो कोबरा एक्सटेंशन के बारे में मैं आपको बताऊंगा।
जी, वो बड़ी रिलीफ है, पेन रिलीफ एक्सरसाइज है।
इस तरह आपने बिल्कुल उल्टा लेट के आपने इस तरह दोनों हाथ आपके आपके शोल्डर के सामने होने चाहिए और आपने आराम आराम से इस तरह ऊपर जाना है, आपने यहाँ पे होल्ड करना है और वो भी वही बात आ गई कि फाइव से टेन सेकंड फिर ट्वेंटी सेकंड,
ठीक है ठीक है ठीक है। साइड पे करके दिखाइए बेटा, आप दिखाइए, आपको समझ आ रहा है ताकि बाकी एज व्यूअर भी आप करिएगा साथ, ऐसे ही लेटिएगा।
ठीक है।
हाँ नीचे लेटो।
बिल्कुल नीचे लेट जाएं आप, ठीक है। आपने इस तरह आराम आराम से उठना है और आपके ये बाजू सीधे हो जाएं। उठें शाबाश ऊपर,
नहीं, आप पूरा पुशअप वाला सीन बना रहे हैं, वो नहीं, गलत नहीं करनी है।
बाजू लंबे
पाँव का पीछे उंगलियां भी सीधी करें, जूते हाँ ऐसे सीधे।
नहीं नहीं, आप आप सीधे लेटें, सीधे लेटें, उठें ऊपर, शाबाश। ये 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 घुटने, ये इसको सीधे करें, बाजू सीधे कर दें आप ऐसे, शाब और सीधे कर दें, बिल्कुल सही।
ये इसीलिए मैं आपसे करवा रही हूँ ताकि आम घर में भी कोई गलती ना करें। यस, ये इसलिए मैंने अब आप समझ आया।
ये आपने बिल्कुल यहाँ पे आपने यहाँ पे आपने होल्ड करना है, ठीक है।
जबरदस्त
बहुत सारे लोगों को इस पे, इस एक्सरसाइज से बहुत पेन होती है, लेकिन ये जो जिनको ज़्यादा पेन है वो ये कुछ दिन ना करें।
जी।
बाकी एक्सरसाइजें, कुछ एक्सरसाइजें हैं जिसमें पेन में जिसमें पेन में कमी आती,
मगर सर इससे रिलीफ बहुत होता है पेन, क्योंकि पेन निकल रही होती है हीट के तरह जैसे।
जब आपकी पेन निकल रही हो तब आप वो एक्सरसाइजें करें जिससे आपको पेन बढ़े ना। ये सारी एक्सरसाइज के दौरान वो एक्सरसाइजें आपने करनी है जिसमें आपकी पेन बढ़े ना।
हम्म हम्म।
जिस टाइम में आपकी पेन बढ़े वो करना है, लेकिन आपने उसकी नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
सर सर आपकी बढ़ रही थी अभी पेन? ठीक था।
I am not a patient, I am doctor.
<laughs> Sir कोई बात नहीं, पेशेंट अल्लाह ना करे कभी कोई किसी को बनाए, मगर कभी कि आपको भी अगर हुई तो आप तो खुद अपने आप को ठीक कर लेंगे।
हाँ जी जी बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली,
जो आप लोगों की इतनी रहनुमाई कर रहे हैं, आप अपना इलाज तो ऐसे कर लेंगे, ऐसे ही है ना।
जी बिल्कुल ऐसे, जी बिल्कुल ऐसे, जी बिल्कुल ऐसे।
आ, तो ये वाली बात है। थैंक यू सो मच, आपने इतनी सारी एक्सरसाइज हमें बताई है। मिलते हैं आपको ब्रेक के बाद।